Hello everyone, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? तो Friends, आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल वीडियो लेकर आई हूँ। एक बॉटल का हम तीन तरीके से यूज़ कर सकते हैं, वो मैं आज आपके साथ शेयर करूँगी। तो देखिए Friends, मैंने एक छोटा सा बॉटल ले लिया है और इस बॉटल को मैं थ्री पोर्शंस में कट करूँगी और इसको मैं किस तरह से यूज़ करूँगी वो आप देखोगे ना तो हैरान रह जाओगे। तो वीडियो को पूरी देखिएगा क्योंकि सारी जो मैं इसका यूज़ करूँगी ना वो बहुत ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो सबसे पहले Friends, मैं इसके ऊपर के पोर्शन को कट कर लूँगी, बीच वाला कट कर लूँगी और नीचे का कट कर लूँगी। तो आप चाहो तो थोड़ा सा मतलब नाइफ़ को गर्म करके उससे कट कर लो, या फिर आप जिस तरीके से मैं सीज़र से कट कर रही हूँ ना, इस तरीके से आप कट कर लो। बहुत ईजिली हो जाता है, बिल्कुल भी दिक्कत नहीं होती क्योंकि इसकी जो प्लास्टिक है ना वो पतली होती है। तो ये देखिए, मैंने नीचे का जो पहले बेस वाला था उसको कट कर लिया है और उसके बाद Friends ये जो मैंने बीच वाला पोर्शन है अब इसको हम कट करेंगे थोड़ी देर से। तो इसको पहले मैं बराबर कर लेती हूँ, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो गया था। तो इस तरीके से जब आप इसे नीचे रख के करोगे ना तो अच्छे से ये बराबर हो जाएगा। ट्रस्ट मी Friends, बहुत अच्छा इसका यूज़ मैं आज शेयर करूँगी। तो ये देखिए Friends, आपके बच्चे के जो भी रबर होते हैं या आपके जो भी क्लचर्स होते हैं, क्लिप्स होते हैं, वो सब चीज़ों को आप इस तरीके से अरेंज कर सकते हो। बहुत ही ज़्यादा कलरफुल खूबसूरत लगता है और आप इसे ड्रेसिंग टेबल पे रख दोगे ना तो बहुत ही सुंदर लगेगा आपका ड्रेसिंग टेबल। तो ये देखिए क्लचर्स को आप इस तरीके से लगा दीजिए। बड़ा वाला बॉटल हो तो उसमें और भी ज़्यादा ये चीज़ें आ जाएगी Friends. और जो आपकी क्लिप्स हैं टिकटॉक वाली, वो सब भी आप इस तरीके से लगा सकते हो, मतलब अपने तरीके से आप इसे अरेंज कर सकते हो। तो काफ़ी खूबसूरत लगता है, हमें किसी ऑर्गेनाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है, फटाफट से सामान हमारा मिल जाता है। तो है ना, एक गुलदस्ते की तरह ये दिखाई दे रहा है, तो बस इसका हमने ये यूज़ किया। बाकी आप और जो भी चाहो वो यूज़ कर सकते हो। मैंने आपको ये बेसिक सा आइडिया दिया, कितना अच्छा लग रहा है देखिए आप। उसके बाद Friends चलिए अब हम दूसरे बॉटल के दूसरे पोर्शंस का यूज़ करते हैं। देखिए कितना सुंदर दिख रहा है ये। तो चलिए अब हम यूज़ करेंगे बॉटल के ऊपर वाले पोर्शन का और बीच वाले पोर्शन का। हर एक पोर्शन का बहुत ही बेहतरीन यूज़ होता है Friends, तो कभी भी आप बॉटलों को फेंकिएगा नहीं। तो ये बीच वाले पोर्शंस को देखिए मैंने कट कर लिया। उसके बाद क्या करना है, हमने ना इसको ही बराबर थोड़ा कर लीजिए ताकि अच्छा लगे, और फिर बीच से कट कर लेना है। और बीच से कट करने के बाद Friends इसका मैं आपको दो यूज़ बताऊंगी, आप देख के ना आपका दिल खुश हो जाएगा। तो सबसे पहले तो ये वाले पोर्शन को आप यूज़ कर लेना Friends, कभी भी तेल वगैरह आपको निकालना हो। उसके बाद Friends ये देखिए मैंने उसका इतना अच्छा पर्दे का हैंग करने का बनाया हुआ है, देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। तो अगर वाइट बॉटल हो तो आप वाइट वाला बना लीजिए, ग्रीन हो तो ग्रीन वाले से बना लीजिए, बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है और पर्दा आपका बहुत अच्छे से हैंग हो जाता है, आप देख सकते हो। देखिए कितना सुंदर लग रहा है।
तो कैसा लगा ये टिप्स ज़रूर बताइएगा फ्रेंड्स, और इस तरीके से आप बॉटलों का यूज़ कर सकते हो। तो मुझे ये आइडिया तो बहुत अच्छा लगा और मैं और भी बॉटलों का इस तरीके से बनाऊंगी जिससे कि हम अपने पर्दे को हैंग कर सकें और ये खूबसूरत लग सके। आप इसे डेकोरेट भी कर सकते हो फ्रेंड्स अपने तरीके से। उसके बाद इसी पर्दे के होल्डर का मैं आपको दूसरा यूज़ बताऊंगी फ्रेंड्स, जो आप हमारी लिए बहुत ही ज़्यादा यूज़फुल होगा। तो चलिए इसका दूसरा यूज़ भी देखते हैं। तो फ्रेंड्स ये हमारे घरों में जो साग भाजी आती है ना, या कोई भी चीज़ आपको इस तरीके से रखना हो ना बांध कर, तो आप इस तरीके से रखोगे ना फ्रिज में भी, तो देखिए कितने अच्छे से ये हैंग हो, मतलब कितने अच्छे से ये बंडल बन के हो जाता है। तो देखने में भी कितना अच्छा लगता है। तो कैसा लगा ये टिप्स? उसके बाद इसी से फ्रेंड्स आप ना एक मतलब वेजेस कटर बना सकते हो। आप कोई भी साग भाजी जब काटते हो फ्रेंड्स तो आपकी उंगलियों को ना कटने का डर होता है, बट जब आप इस टूल की हेल्प से अपनी साग भाजी को काटोगे ना तो वो बारीक भी कटाएगी और आपका जो हाथ है ना वो कटने का बिल्कुल भी डर नहीं रहेगा। तो मुझे तो ये वाला आइडिया बहुत अच्छा लगा फ्रेंड्स। तो मोस्टली जो सरसों के साग, मूली का साग या पालक का साग होता है ना, उसको मैं इसी तरीके से कट कर लेती हूँ और इससे हाथ वगैरह कट होने का कोई भी टेंशन नहीं रहता है। आप इसको कितना भी टाइट दबा सकते हो प्लास्टिक को, जितना आपका साग कम या ज़्यादा हो उस हिसाब से आप इसको टाइट कर सकते हो। तो ये टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा, इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा ताकि सबके लिए ये वाला आइडिया हेल्पफुल हो सके। तो आप एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा और मुझे कमेंट्स बॉक्स में बताइएगा कि आपको ये आइडिया कैसा लगा। तो ये देखिए कितने अच्छे से मेरा जो साग है ना फ्रेंड्स वो कट गया। तो ऐसे में ना अगर हम ये नहीं लगाते हैं तो बहुत बार ऐसा होता है कि हमें उंगली कटने का डर होता है, स्पेशली अंगूठे और किनारे वाली उंगली के पास। तो मैं इसी तरीके से साग अब काटती हूँ और मुझे बहुत अच्छा लगता है। बाज़ार से हमें कोई भी इस तरीके का टूल ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो है ना हमारे पैसे की बचत और कमाल का आइडिया। तो इसी तरीके के Amazing tips and tricks मैं अपने चैनल पे लाती रहती हूँ फ्रेंड्स। तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए और फैमिली फ्रेंड्स को भी बताइए। तो ये आइडिया आप इन दोनों में से जो आपको बेस्ट लगे आप इसे ट्राई कर सकते हो। तो बॉटलों को आप कभी भी मत फेंकिएगा फ्रेंड्स, और इस तरीके से आप उसे अपने यूज़ में ले आइएगा। हर एक वेस्ट का बहुत अच्छा यूज़ होता है फ्रेंड्स, जो मैं अपने वीडियोस में आपको मोस्टली बताती रहती हूँ। तो आप मुझे अगर इंस्टा पे ही फॉलो करना चाहते हैं तो मैं अपनी इंस्टा की आईडी भी डाल देती हूँ डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से आप मुझे फॉलो कर सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स बढ़ते हैं हम अपने नेक्स्ट टिप्स की तरफ, जो है स्टोरेज को लेके। तो फ्रेंड्स हम जब मटर वगैरह लाते हैं तो काफ़ी मात्रा में ले आते हैं, तो उसे स्टोर करना रहता है। तो अगर आप बहुत ज़्यादा ला रहे हो फ्रेंड्स तो जो कपड़े वाला कैरी बैग होता है ना, उसमें आप डाल के स्टोर कर सकते हो, काफ़ी दिन तक वो हमारा स्टोर रहता है। बट अगर आप कम क्वांटिटी में ला रहे हो और आपको स्टोर करना है तो आपको क्या करना है, एक छोटा सा आप आ, कोई भी इस तरीके का प्लास्टिक का कंटेनर ले लीजिए जिसमें हमारा खाना वगैरह हम लोग लेकर आते हैं या बिस्किट्स वगैरह के होते हैं, और उसमें एक टिश्यू पेपर डाल के आप इस मटर को स्टोर कर सकते हो। इससे क्या होता है, हमारा मटर काफ़ी लंबे समय तक रहता है और हम इसको जब चाहे फ्रेश यूज़ कर सकते हैं। तो ये टिप्स कैसी लगी फ्रेंड्स ज़रूर बताइएगा। और इसी तरीके के स्टोरेज को लेके मैंने कई आइडियाज़, कई हैक शेयर किए हुए हैं अपने चैनल पर, आप उसे देख सकते हो, वो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो इसी तरीके से फ्रेंड्स आप अदरक हो गया, मिर्ची हो गया और धनिया हो गया, आप इस तरीके से उसे रख सकते हो। तो चलिए फ्रेंड्स, ये टिप्स कैसी लगी बताइएगा। बढ़ते हम अपने अगले एक रेसिपी की तरफ। तो फ्रेंड्स मैं आपके साथ एक रेसिपी शेयर करूँगी, ये है नींबू और मिर्ची का अचार। तो फ्रेंड्स इसके लिए मैंने काला नमक लिया है, थोड़ा सा अजवाइन, हल्दी, लाल मिर्च और हींग। बस इन्हीं पांच चीज़ों से हम बनाएंगे नींबू और मिर्ची का चटपटा खट्टा मीठा अचार, जिसे खाते ही ना एकदम आपका दिल खुश हो जाएगा। तो ये सारी चीज़ों को मैंने इसमें आंवले मतलब नींबू और मिर्ची में डाल दिया है। कटिंग आप अपने हिसाब से छोटा बड़ा कर सकते हैं। फ्रेंड्स इसमें मैंने कोई भी ज़्यादा स्पाइसेस नहीं डाला है, सिर्फ हल्दी, मिर्ची, अजवाइन, हींग और काला नमक डाला है। आप चाहो तो वाइट सॉल्ट भी डाल सकते हो। उसके बाद फ्रेंड्स इसमें हमको मिक्स करने के बाद ना थोड़ा सा डाल देंगे शक्कर, जितना आपको मीठा चाहिए, क्योंकि ये खट्टा मीठा अचार है और ये नींबू के खटास को बैलेंस करेगा, तो इसलिए हम इसमें डाल देंगे शुगर। ठीक है, इसमें फ्रेंड्स बिल्कुल भी ऑयल नहीं लगता है, एक चम्मच ऑयल भी नहीं लगता है। उसके बाद इसे मिक्स करके आप वन वीक इसे धूप दिखाइए। उसके बाद इस अचार को बॉटल में भर के आप इंजॉय करिए पराठे के साथ, पूरी के साथ। ये खट्टा मीठा नींबू का अचार बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है और।